Welcome to pw UPSC wallah. I am Dr. Mohammad Zia. First of all, thank you very very much for the love and affection, जो प्यार और भरोसा आप हम पे दिखा रहे हैं इस इन इन दिनों में जब हमारा कोर्स लॉन्च होने वाला है और हम आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कोर्स लॉन्च करने से पहले कि तैयारी करने के लिए तैयार कैसे हों। Thank you very much for this trust and love. आज की वीडियो की अगर बात करें, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन गलतियों की जो जनरली अनजाने में ही सही हमसे हो जाती हैं, और ये गलतियाँ जब हम कि कब हमें पता भी नहीं चलता कब हम इस रास्ते पे जा चुके हैं, और ये एक तरीके से कंपाउंडिंग इफेक्ट दिखाना शो कर देती है आपकी गलतियों में और हमें एक गलत ट्रैक पे, एक गलत रास्ते पे ले जाती है। गलत रास्ते का मतलब ये है कि हम उस ट्रैप में फंस जाते हैं कि कई बार वहाँ से वापस आना बहुत मुश्किल है। So in today's video we are going to talk about the mistakes that are to be avoided in preparation. The whole process और the whole, uh, idea जो pw का है वो ये है कि जब हम अपने बैचेस स्टार्ट करने वाले हैं, the you know the information about that is in the description, uh, link. आप उस चीज़ के लिए तैयार हों कि तैयारी कैसे करना है। So when, when we are, uh, you know preparing for UPSC, अब क्या गलतियाँ नहीं करना है। UPSC is not at all about the art of knowing. क्या करना है ये UPSC नहीं है। UPSC में सक्सेसफुल वही है जिसको ये पता है कि क्या नहीं करना है, जिसको ये क्लैरिटी है कि अगर हम इस रास्ते पर नहीं जाएँगे तो ही हमारा सिलेक्शन होगा, जिसको ये क्लैरिटी है कि मुझे इन तीन चीज़ों को अवॉइड करना है, चाहे कोई कुछ भी हो जाए, कैसे भी सर्कमस्टांसेस बने, कोई कुछ भी कहता रहे। Avoiding mistakes is very important, and before that knowing to avoid mistakes is also very, you know, अब सर मिस्टेक्स कौन सी हैं, मिस्टेक्स बतानी भी तो पड़ेंगी कि ये चीज़ नहीं करनी है। तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कौन सी मिस्टेक्स आप अवॉइड करें, कौन सी ऐसी चीज़ें अवॉइड करें जिससे कि आपका जो, अ, गलतियों वाला सेक्शन है उसमें मिनिमम जो है क्रॉस लगा हो। तो number one mistake that we are going to talk here is about the syllabus. Generally होता क्या है, आप UPSC की तैयारी का आपके जहन में आया, आपने तैयारी की शुरुआत करी, आपने देखा अच्छा आपको बताया गया कि ये prelims है, ये मेंस है, ये पीटी है, पर्सनालिटी टेस्ट है, और आप तैयारी में जुड़ गए। आपको एक जेनेरिक इंफॉर्मेशन पता है कि यार इसमें जो है हिस्ट्री पढ़ना है, इकोनॉमी पढ़ना है, पॉलिटी पढ़ना है, ज्योग्राफी पढ़ना है, करंट अफेयर्स को रिवाइज करना है, द हिंदू इंडियन एक्सप्रेस पढ़ना है, योजना कुरुक्षेत्र पढ़ना है। आपने एक, एक, एक सेट ऑफ चीज़ें अपनी इधर उधर जो लोग बताते हैं, जो <clears throat> आपने इधर उधर से सुना और आपने उस पर काम करना शुरू कर दिया। सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है वो आपको UPSC की वेबसाइट पे जाना है, आपको इस सिलेबस को देखना है, जो नोटिफिकेशन पुराने हैं, अगर आप, अ, इस साल का नोटिफिकेशन देखें, लेटेस्ट नोटिफिकेशन से सिलेबस लेना है और सिलेबस को समझना है। सिलेबस को समझना है, सिलेबस को पढ़ना नहीं है। डोंट रीड द सिलेबस, पढ़ना नहीं है, समझना है, एनालाइज करना है। यह वर्ड यहाँ एनालाइजिंग हम लिखा हुआ है। अब सर इसमें एनालिसिस क्या करना, सीधी सीधी हिस्ट्री आ रही है, सीधी सीधी इकोनॉमी आ रही है। आप जब प्रीलिम्स का सिलेबस देखेंगे तो सबसे प्रिसाइज सिलेबस प्रीलिम्स का है, छोटा सा लिखा हुआ है, एक आधे पेज में खत्म। सीसैट का आप देखेंगे तो और छोटा है, और UPSC में सिलेबस कंटेंट जितना छोटा लिखा हुआ है वो उतना खतरनाक है। जो टॉपिक एक लाइन में लिखा होता है, अब फॉर एग्जाम्पल मेंस के सिलेबस में लिखा हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, एक लाइन में लिख दिया हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, लेकिन हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड में क्या, कहां तक पढ़ना है, कैसे शुरू करना है, तो इस सिलेबस को एनालाइज करने के लिए आपको जरूरत पड़ेगी पीवाईक्यूज की, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की। एक बार before you know without any preparation, without anything, आप उस, आपको जो पढ़ना है, आपको जो प्रिपरेशन करना है, आपको जो चीजें समझनी है वो आपको पता होनी चाहिए। क्यों? आप, आपने तैयारी शुरू की और जो अब तक होता आता था कि सर यहां से जो है यहां तक गए नहीं, ये पता है वैसी मिस्टेक है। आप सब में जो क्लास, अ, अ, मतलब I had mathematics till class tenth, mathematics की जो हमारी एट्थ नाइन्थ टेंथ की एनसीईआरटी होती थी और उससे भी पहले की जो एनसीईआरटी होती थी, उसमें जब चैप्टर शुरू होता था उसके पहले एक ना थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन, थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट दिया होता था, राइट। जनरली हम क्या करते थे, हमें टीचर ने समझाया एक्सरसाइज चैप्टर नंबर सेवन, हम पहुंच गए एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन और हमने पढ़ना शुरू कर दिया।
हमने इस एक्सरसाइज 7.1 से पहले जितना डिस्क्रिप्शन था उसको देखा भी नहीं। जनरली यही होता आया है, मतलब as far as I remember यही होता था कि चैप्टर समझा, क्लास में टीचर ने बताया और हम सीधे वो 7.1 पे चले गए, वहीं से आदत जो है हमारी बिगड़ी हुई है। इसमें फॉल्ट आपका नहीं है कि आप जो है या जनरली जो लोग जो है इसको सिलेबस को एनालाइज नहीं करते, क्योंकि let's not go to the education system as a whole. Now what we have to do कि ये जो सेवन, एक्सरसाइज 7.1 के पहले की कहानी है वो पूरे चैप्टर का डिस्क्रिप्शन है, वो उस पर पूरे चैप्टर की समरी है कि इसमें क्या करना है। तो सबसे पहले आपको जो करना है वो है UPSC का जब आप एग्जाम की तैयारी का मन बनाएँ, सबसे पहले आप अपने सिलेबस को समझें, क्योंकि आप, आप बोलोगे सर हिस्ट्री, अब आप हिस्ट्री पढ़ने को जाओगे तो इनफाइनाइट है ना, लोग बीए कर रहे हैं, एमए कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं हिस्ट्री में, तो क्या सर हम 4 साल पढ़े हिस्ट्री? नहीं, आपको इस सिलेबस को एनालाइज करते वक्त एक चीज का ध्यान रखना है दैट हमें किसी भी सब्जेक्ट को एक एक्सपर्ट की तरह नहीं पढ़ना है। हमारी लिमिटेशंस हैं, इसीलिए ये सिलेबस लिखा गया है। There are certain limitations, there are certain points जहां हमें रुकना होगा। ऐसा नहीं है कि तैयारी करना शुरू की, हिस्ट्री पढ़ना शुरू की, एक किताब, दो किताब, तीन किताब, 10 किताबें पढ़ दी और पता चला उसमें से कुछ भी रेलेवेंट नहीं है। यहां से आप आ जाते हो, ये उसके बाद हम इस पॉइंट पे आ जाते हैं, इररेलेवेंट टॉपिक पढ़ना शुरू कर दिया। अब इररेलेवेंट टॉपिक क्या होता है सर? <clears throat> आपने कहा हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, ठीक, आपने सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस फॉर एग्जाम्पल नहीं किया, आपने बोला ठीक है ये हिस्ट्री है, ये स्टैंडर्ड चीज़ें लिखी है, मैं तो जो है उसमें से मुझे एक पॉइंट पकड़ में आया, फॉर एग्जाम्पल चाइनीज सिविलाइजेशन, आपके समझ में आया चाइनीज सिविलाइजेशन, आपने चाइनीज सिविलाइजेशन पढ़ना शुरू कर दिया, आप उसी की डेप्थ में चले गए, आपने चाइना की सारी चीजें पढ़ दी। ऑल्दो चाइनीज सिविलाइजेशन का एक पैराग्राफ कहीं आपको मिल जाएगा। What you did is without analyzing, and this is a common mistakes that is mistake that people do, that जब आप पढ़ना शुरू करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है to know Where to stop. Unless and until you don't know where to stop these things, कोई भी सब्जेक्ट ले लो, कोई भी टॉपिक ले लो जो UPSC के सिलेबस में है, knowing where to stop is always important because UPSC के जितने भी टॉपिक्स हैं, जो भी हमारे सिलेबस का पार्ट है, वो अपने आप में एक समंदर की तरह है। आप जितनी गहराई में जाओगे, आप जितना अंदर जाओगे, आपको लगेगा यहाँ तो मुझे और ख़जाना मिल रहा है, यहाँ तो मुझे और ख़जाना मिल रहा है। यहाँ आपके नॉलेज का टेस्ट नहीं है। Understand the nature of the examination, understand the demand of the examination. आपको इस डिमांड, आपको इस एग्जाम की डिमांड को समझना होगा कि यहाँ एग्जाम जो है वो नॉलेज का नहीं है, एग्जाम अंडरस्टैंडिंग का है, एग्जाम समझ का है, एग्जाम मैच्योरिटी का है, एग्जाम एटीट्यूड का है। What is the right attitude to know where to stop? Unless and until you don't know where to stop, आप तो इन चीजों को, you know, you will gain knowledge. If you don't have this, अगर आपके पास ये समझ नहीं है कि कहाँ रुकना है, तो आप नॉलेज गेन करते चले जाओगे, लेकिन वो क्या हो जाएगा, वो एक स्टेज के बाद आके वो इर्रेलेवेंट होना शुरू हो जाएगा एग्जाम के लिए, क्योंकि हमारे एग्जाम का जो प्रिपरेशन टाइम है वो लिमिटेड है, वो डिजाइंड है। उसको हमने कहा कि यार हम 12 से 15 महीने एक, एक प्रीलिम से पहले हम तैयारी करें, जिसमें हम क्लासेस करेंगे, उसके बाद हम रिवीजन करेंगे, हम एग्जाम देंगे, वैलिड। लेकिन अगर आप एक ही सब्जेक्ट को, एक सब्जेक्ट को कॉन्टिन्यूसली पढ़ते चले जाओगे, पढ़ते चले जाओगे, आप you will end at nowhere. लेकिन <clears throat> उसका इंपैक्ट ये होगा कि एक पॉइंट के बाद जब आप इन इररेलेवेंट टॉपिक्स की तरफ जाना शुरू करना, करना शुरू कर देते हो, तब आप जो दूसरे सब्जेक्ट्स हैं, फॉर एग्जांपल आपने हिस्ट्री पढ़ना शुरू किया, पढ़ते चले गए, पढ़ते चले गए, पढ़ते चले गए। When I teach history, I tell, I tell one thing कि हम किसी को भी यहाँ पर हिस्टोरियन बनाने नहीं आए हैं, हम किसी को हिस्टोरियन बनाने नहीं आए। हमारा एक ही काम है कि हमें जो रेलेवेंट टॉपिक्स है उसे पढ़ना है और अपना एग्जाम क्लियर करना है। आपको हिस्ट्री में इंटरेस्ट आ रहा है, आप एकेडमिक्स में जाइए। यहां डिफाइंड सिलेबस है जो कि यू know, UPSC ने लिखा है, पुराने पेपर्स को देख के एक फ्रेमवर्क तैयार कर लिया गया कि यार यहां से यहां तक पढ़ना है और इस डेप्थ तक पढ़ना है। तो लेंथ, ब्रेड्थ, डेप्थ हर चीज डिफाइंड है, हर चीज plus minus one two percent that's okay, but overall We have a framework that हम इसके बियॉन्ड नहीं जाने वाले। हर साल के पेपर में <clears throat> कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो उस साल जो बच्चे एग्जाम दे रहे हैं ना उनके लिए ट्रैप नहीं है। ये क्वेश्चंस वो पार्ट है जो कि ट्रैप है उनके लिए जो अगले साल या आने वाले सालों में देने वाले हैं। क्या होता है, UPSC ने फॉर एग्जांपल 10 क्वेश्चन पूछे। अब ये इररेलेवेंट टॉपिक जनरेट कहां से होता है? किसी पर्टिकुलर टॉपिक से 10 क्वेश्चन पूछे, ठीक, उस 10 क्वेश्चन में से 2 क्वेश्चन आउट ऑफ द कंटेक्स्ट हैं, कहां से आ गए पता नहीं, सब परेशान। अगले, और उन सबसे ज्यादा परेशान कौन? जो अब तैयारी कर रहे हैं, जो इस साल एग्जाम दे रहे हैं वो नहीं, जो अब तैयारी कर रहे हैं वो फंस जाते हैं इन दो क्वेश्चनों में। ये दो क्वेश्चन आपको यहां लेके चले जाते हैं। आपको लगता है यार ये दो क्वेश्चन कहां से आ गए, मैं इसका भी आंसर ढूंढ लूं, मैं इस डेप्थ में भी चले जाऊं। आपको नहीं जाना है, आपको उन 8 क्वेश्चन को सही करने के लिए फोकस करना है, दैट्स इट। हमने कट ऑफ की बात करी है, आप जब कट ऑफ देखते हो क्या देखते हो सर? पिछले कुछ सालों से एक रेंज बना हुआ है 85, दो तीन सालों का रेंज देखें तो 85 टू 95, कई जगह 95 टू 105, एक रेंज बना हुआ है। Out of what 200, which is still less than 50%। और यहां तो अगर आप इन दो क्वेश्चन को नहीं भी कर रहे हो, आप इन 8 क्वेश्चन को कर रहे हो, तो you are marking 80%। Understand this. आपको जो चीज अट्रैक्ट करेगी वो ये दो क्वेश्चन है जो, जो कि आउट ऑफ द कंटेक्स्ट है, कहीं से भी आ गए, हमें उस पर ध्यान नहीं देना। हमें जो हमारे सिलेबस में लिखा है, एक दो क्वेश्चन आएंगे, आने दो, सारे क्वेश्चन तो नहीं अटेम्प्ट करने हैं ना प्रीलिम्स में। And mark my words, prelims is the toughest stage in the whole examination. पूरे UPSC के एग्जामिनेशन पैटर्न में जो प्रारंभिक परीक्षा है वो सबसे कठिन है ना। तो आपको ये चीज नहीं करनी है। हमें ये दिख रहा है कि ये 8 क्वेश्चन जो है ये हमसे बन रहे हैं। ये 8 क्वेश्चन वो हैं जो हमारे सिलेबस से रिलेटेड है, उस सिलेबस से, उस उन चीजों से जो हम, जो हमने पढ़ा है। और ट्रस्ट मी, ये क्वेश्चन जो होता है ना, जो ये, जो आपको इस तरफ डायरेक्ट करेंगे, किस तरफ? इररिलेवेंट टॉपिक्स की तरफ। अभी पिछले से पिछले साल आई गेस साल क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ था टेस्ट वाला, उसमें क्या हुआ, स्पोर्ट्स से 2-3 क्वेश्चन आ गए जिनसे बना, और वो, वो दोनों के लिए ट्रैप बन गए। वो दोनों के लिए बड़े जमानों बाद स्पोर्ट्स पे क्वेश्चन आया, वो ट्रैप उनके लिए भी बना जो उस वक्त एग्जाम दे रहे थे कि सर ये तो हमें, जिनको क्रिकेट से प्यार था उन्होंने तो बेवजह तुक्के लगाना शुरू कर दिया, हमें तो आता है, गलती हुई उनसे भी। और जो तैयारी कर रहे थे उन्होंने बोला यार अब एक नया टॉपिक आ गया स्पोर्ट्स, To my students I told them हाथ भी मत लगाना स्पोर्ट्स को, नहीं आएगा। एंड सी, दो एग्जाम्स हो चुके हैं, एक हो गया, स्पोर्ट्स पे क्वेश्चन आया ही नहीं। This is how, see, because यहां हमने क्या बोला, ये एनालाइजिंग है, ये अंडरस्टैंडिंग है, क्योंकि UPSC आपके नॉलेज का टेस्ट नहीं ले रहा है, UPSC आपकी साइकी का टेस्ट ले रहा है, UP, UPSC आपके जो आपका मेंटल बैलेंस है ना उसका, उसका टेस्ट ले रहा है। आप कितने काम रहते हो, आप कितने फोकस्ड हो। ये डिस्ट्रैक्शन क्रिएट करता है। ये जो दो एक दो सवाल आ जाता है ना इधर आउट ऑफ द कंटेक्स्ट, वो डिस्ट्रैक्शन क्रिएट करने के लिए और ये देखने के लिए कि इस डिस्ट्रैक्शन के बाद कितने स्टूडेंट्स हैं जो अब भी उन्हीं चीजों पे फोकस हैं जो समझनी चाहिए। और हम क्या करते हैं, हम गोइंग द रॉन्ग वे, उस रास्ते पे चलना शुरू कर देते हैं जहां जाना ही नहीं है। तो भैया ये जो है <clears throat> आठ क्वेश्चन ये वाले, ये पकड़ के रखो, यही सिलेक्शन करवा देंगे, यही प्रीलिम्स निकलवा देंगे। और यहां से इतनी रेलेवेंट इंफॉर्मेशन मिलेगी, इतना आपको कंटेंट मिलेगा that you can write a good answer in mains. So focus, we have a syllabus, हमने उसको एनालाइज किया और उससे हमने फ-, जो है एक चीज डिटरमाइन कर ली कि भैया जो हमारे इरेलीवेंट टॉपिक्स हैं हम उसको नहीं देखेंगे। अब सर टॉपिक्स, आपने बोला सिलेबस कर लो, सिलेबस कर लिया, आपने बोला टॉपिक्स डिफाइन कर लो, टॉपिक्स डिफाइन कर लिए, अब पढ़ें कहां से? फॉर एग्जाम्पल मुझे दिल्ली से चेन्नई जाना है, लंबा सफर। अब मुझे पॉइंट ए से, जैसे मुझे दिल्ली से चेन्नई जाना है तो मैं क्या करूंगा? मेरे पास तीन चार ऑप्शंस हैं। मैं फ्लाइट से जा सकता हूं, मैं ट्रेन से जा सकता हूं, मैं बाय रोड जा सकता हूं, ठीक है। अब अगर, और प्रोसेस क्या होगा, जनरल प्रोसेस क्या है भैया, पहले मैं अपना, अ, रिसोर्सेज देखूंगा कि मैं क्या चीज़ अफोर्ड कर सकता हूं, मैं उसका टिकट कराऊंगा, मैं उसमें बैठूंगा और चला जाऊंगा। जो भी गिवन टाइम है आई विल रीच। एक तरीका तो ये है। तो आप बिल्कुल भैया जो आपके रिसोर्सेज हैं, तो first I will see that what I can afford in terms of time and money, और मैं उस चीज़ का टिकट कराऊंगा, मैं पॉइंट ए से पॉइंट बी चला जाऊंगा। सीधा रास्ता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक तरीका और है कि मैं एडवेंचरस हो जाऊं। एडवेंचरस कैसे भैया, मैं दिल्ली से निकला, मुझे, मैंने सुना कि दिल्ली से जो है आगरा तक एक्सप्रेस वे बना हुआ है, दिल्ली से आगरा तक मैं एक्सप्रेस वे से गया। फिर मुझे पता चला यार आगरा से आगे ना भोपाल तक का रोड ठीक नहीं है, तो एक काम करते हैं आगरा से भोपाल तक जो है वो ट्रेन से जाते हैं, बस से जाते हैं। तो मैंने अपना रास्ता, अपना मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन बदल लिया। ये रोड खराब है तो आई विल गो बाय ट्रेन।
अब पता ये चला भोपाल जाने के बाद कि भोपाल से नागपुर तक का जो डिस्टेंस है या भोपाल से हैदराबाद तक का जो डिस्टेंस है वो मतलब फ्लाइट मिल रही है, मैंने पकड़ ली, फ्लाइट से पहुँच गया हैदराबाद। फिर मुझे किसी ने कहा नहीं यार हैदराबाद से चेन्नई का जो है ना रोड ट्रिप बड़ा मज़े का है, हैदराबाद से चेन्नई तो तुम्हें रोड से जाना चाहिए। फिर मैंने क्या किया, मैंने हैदराबाद से बैंगलोर होते हुए मैं चेन्नई चला गया। इसमें क्या हुआ, इसमें टाइम भी ज़्यादा खर्च हुआ, परेशानी भी हुई और मंजिल पे भी देर से पहुँचे। ये होता है जब हम मल्टीपल रिसोर्सेस को ऑप्ट करना शुरू कर देते हैं। सीधा होता सर आ, आप अफोर्ड कर सकते हो तो आप सीधा फ्लाइट पकड़ो और यहाँ से वहाँ चले जाओ। आप अगर जो है ट्रेन से जाना चाह रहे हो आप ट्रेन से चले जाओ, सिंपल। लेकिन आप वहाँ टाइम टी वन पे पहुँच जाइएगा, बस दैट्स इट। तो यहाँ पर भी जब हम पढ़ना शुरू करते हैं तो आपको multiple sources, multiple individuals, multiple options दे देते हैं कि इस सब्जेक्ट में ये भी किताब है, ये भी किताब है, ये भी पढ़ लो। तुम्हें अगर इस चीज के लिए पढ़ना है तो go for this particular book for this particular topic. आप बोलोगे अच्छा यार ये भी बढ़िया बात बोल रहे हैं। फिर कोई बोलेगा एनसीईआरटी पढ़ लो, जो कि पढ़ते ही नहीं है। 90% स्टूडेंट्स दे हियर अबाउट एनसीईआरटी और उनको पता है कि ये एनसीईआरटी जो है वो इंपॉर्टेंट है, स्किप कर देते हैं कि सर यही चीज तो जो है हमने एडवांस बुक जो पढ़नी है उसमें लिखी हुई है, वही तो पढ़ लेंगे हम। लेकिन आप एक चीज समझिए, एनसीईआरटी क्यों इंपॉर्टेंट है? एनसीईआरटी इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप अगर मेंस के क्वेश्चंस की जवाब देने का जो वर्ड लिमिट है, आप अगर उसको समझो तो वो बहुत ही प्रिसाइज लिखना है। वो प्रिसाइज लिखना है। वो प्रिसाइज लिखने का मतलब यह है कि आपको कम शब्दों में लिखना है और ज्यादा बात लिखना है। आपको कम शब्दों में ज्यादा बात लिखना है। So what will you do? Sir NCERT एक बार पढ़ो। मेरा सजेशन इन जनरल ये होता है, the the third step here, syllabus topics finalize करने के बाद the third step here is define your resources. Is define your resources. The point you define your resources, उसी पे रहना है। आपने डिटरमाइन कर लिया कि सर पहले मुझे सिक्स्थ, सेवेंथ, एट्थ की एनसीईआरटी पढ़नी है जो जल्दी हो जाएगी, फिर मुझे इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पढ़नी है, और इसके बाद अगर मेरे पास समय होगा तो मैं एक्स वाई जेड ऑथर की किताब पढ़ लूँगा। ऑल्दो इतना पढ़ने के बाद इतनी आपको समझ आ जाएगी कि आपको ज़रूरत नहीं होगी। अब आप खुद समझिए, एक किताब है एनसीईआरटी की जो 200 पेज की है और उसी की जो एडवांस बुक है वो 800 पेज की है। UPSC में जो आपको आंसर लिखना है वो 10 नंबर या 15 नंबर के लिए दो डेढ़ सौ से, एक ऑप्शन है डेढ़ सौ का, एक ऑप्शन है ढाई सौ का। कॉलेज एग्जाम तो है नहीं कि 10 नंबर का क्वेश्चन है तो कम से कम 4 पेज तो भरने पड़ेंगे, भले उसमें बात जो है वो 2 लाइन में खत्म हो जाए। यहां तो आपके पास उस चीज की लिबर्टी नहीं है, मतलब आपको यहां पर ऐसा कंटेंट, ऐसी वोकैब, ऐसा लैंग्वेज चाहिए जो आपको कम शब्दों में ज्यादा से ज्यादा चीजें बताने के लायक बनाए। वो सिर्फ एक ही चीज बनाती है, एनसीईआरटी। तो पहला रिसोर्स मल्टीपल रीडिंग्स की अगर आप बात कर रहे हो तो पहला रिसोर्स आपका एनसीईआरटी है। तो आपने रिसोर्स डिफाइन कर लिया कि पहले मुझे एनसीईआरटी पढ़नी है और फिर मुझे एक बुक और पढ़नी है विच विल, तो जब आप इस, आप इसको पढ़ोगे ना, पहले ही आप 200 पेज पढ़ोगे, फिर आप इस किताब पे आओगे जो 800 पेज की है, आप इसके 400 पेज ऑटोमेटिकली जो है ना डिलीट कर चुके होगे, बोले जरूरत ही नहीं है। फिर आपको ये उस बोरिंग मूवी की तरह लगने लग जाएगी, ये, ये वाली किताब, ये 800 पेज की किताब जिसको आप स्किप कर करके देखते हो, कह रहे यहां से यहां तक तो ठीक है, जाओ हटाओ, पता है हमें क्या होने वाला है। वो स्ट्रेंथ तभी आएगी जब आप इसको पढ़ोगे, जब आप इस एनसीईआरटी को पढ़ोगे। तो आप यहां मल्टीपल बुक्स नहीं पढ़नी है, दो, जरूरत पड़ने पे तीन, इससे ज्यादा जरूरत नहीं है। आपके पास समय है, आप इसको और ज्यादा रिवाइज करिए। और एनसीईआरटी की एक खूबसूरती यह है कि आप एनसीईआरटी को जितनी बार पढ़ोगे, जितनी भी बार पढ़ोगे, आपको उतनी बार रियलाइज होगा यार ये चीज तो नहीं निकल के आई। So if you really want to invest, invest your time here. ठीक है, you want to read this, trend है, पढ़ लो। लेकिन जब आप इसको पढ़ने के बाद इसे पढ़ोगे ना तो इसके 400 पेज आपको इरेलीवेंट लगेंगे ऑटोमेटिकली। जो इरेलीवेंट टॉपिक्स है अब वो बाहर। So this is how you have to prepare, this is how you have to prepare.
तो ये पहले स्टेज या आपकी जो इनिशियल स्टेजेस हैं उसकी पहली तीन मिस्टेक्स जिनकी हमने बात की कि आपको सबसे पहले सिलेबस सिलेबस को एनालाइज करना है, आपको इरेलीवेंट टॉपिक से बचना है और अपने जो मल्टीपल सोर्सेज हैं सबसे पहले अपने रिसोर्सेज को डिफाइन करना है और एक बार जो रिसोर्स डिफाइन कर लिया उससे हिलना नहीं है, चाहे कोई कुछ बोलता रहे। बिकॉज यहां जितना स्ट्रांग फाउंडेशन आप बना लोगे, मल्टीपल सोर्सेज से पढ़ने से कभी भी फाउंडेशन स्ट्रांग नहीं होता। एक सोर्स पढ़िए, अच्छा सोर्स पढ़िए। चार किताबें पढ़ने का समय दो किताबें पढ़िए, उनको दो दो बार पढ़िए, आपको ज्यादा बेनिफिट होगा। और ये एनसीईआरटी वाली बात जो है ये मैंने आपको पहले बता दी कि आप जब इन चीजों को पढ़ो, आप जितनी बार एनसीईआरटी पढ़ लो, आपको लगेगा यार ये चीज तो नहीं लिखी, ये तो मतलब हमें नई एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई। It's not about the knowledge, वो तो वही लिखा हुआ है, सालों से वही लिखा हुआ है। लेकिन जब आप उसको पढ़ोगे तो आपको एक नए नया पॉइंट ऑफ व्यू दिखेगा, एक नया ओपिनियन निकल के आएगा, एक नई अंडरस्टैंडिंग निकल के आएगी, and that is important to do, that is for sure important to do. Moving on, ओफो, ये आ जाती है सबसे खतरनाक चीज, इम्प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट। अब इम्प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट क्या सबसे, जिसका इम्प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट है उसका एक ही सिम्टम है। आप उसका स्टडी जोन देखिए जहां वो पढ़ता है, वहां पे कैलेंडर लगा होगा जिसमें लिखा होगा कि मुझे मंडे को सुबह आठ बजे ये करना है, ट्यूसडे को ये करना है, वेडनेसडे को ये करना है, और वो फॉलो नहीं होता होगा। फिर पंद्रह दिन बाद रियलाइज होगा यार ये वाला कैलेंडर तो फॉलो नहीं हो रहा, आओ दूसरा कैलेंडर बनाते हैं। फिर आप एक दूसरा टाइम टेबल बनाओगे और फिर उसे लिखोगे और फिर फॉलो नहीं करोगे। You have to understand one thing कि यहां पर टाइम मैनेजमेंट दोनों लेवल पे इंपॉर्टेंट है। यहां पर टाइम मैनेजमेंट डेली लेवल पे भी है, मंथली लेवल पे भी है, आपको टाइम मैनेजमेंट दिखाना है, और ओवरऑल जो आपका प्रिपरेशन वाला पीरियड है जिसमें आपको लोग एस्पिरेंट कहते हैं वो भी इंपॉर्टेंट है। वी विल डिस्कस, हम तीनों लेवल पे बात करते हैं। एक टाइम मैनेजमेंट ये है कि सर मेरे पास, मैं कमेंट्स में देखता रहता हूँ, कोई कह रहा है सर मैं अभी क्लास इलेवेंथ में हूँ, कोई कहता है मैं क्लास मैं ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर में, मुझे कुछ तो नाइन्थ क्लास के बच्चे दिखे, बोले सर हमें ias की तैयारी करनी है। अभी आपको जो बहुत अर्ली स्टेज में वो ज़्यादा परेशान ना हो, दो चीज़ों की आदत डाल लें, एक अपना जनरल नॉलेज अच्छा कर लीजिए, एक अखबार पढ़ने की आदत डाल लीजिए। आप अगर स्कूल में हैं आप में से कई ऐसे छात्र दिखे जो कह रहे थे सर हम स्कूल में हैं। यदि आप स्कूल में हैं, आप सिर्फ इन दो चीज़ों की आदत डाल लीजिए। आपकी रीडिंग हैबिट अच्छी होनी चाहिए और आपकी न्यूज़पेपर रीडिंग की आदत होनी चाहिए। तो आपका ये वाला टाइम ना अपने आप जब आप प्रिपरेशन के एक्चुअल फुल फ्लेजेड प्रिपरेशन में जब आओगे तो आपका ये ऑटोमेटिकली शुरू हो जाएगा। अब जो लोग प्रिपरेशन में उनको क्या करना है, जो लोग इस वक्त प्रिपरेशन कर रहे हैं, sir don't make big targets, don't make big targets. Mistake क्या होती है, मुझे एक महीने में पॉलिटी खत्म करना है। यार हो सकता है आप सही मैनेजमेंट से चलो तो वो पंद्रह दिन में हो जाए, पॉसिबल है। और आपने कह दिया एक महीना और डेढ़ महीना। अब क्या होता है जब हम एक महीने का टारगेट बनाते हैं कि मान लीजिए अभी अक्टूबर चल रहा है तो मुझे नवंबर तक पॉलिटी खत्म करना है, तो होगा क्या इसकी वजह से, क्योंकि आपने एक टारगेट बना लिया, आप पहले पंद्रह दिन बहुत ही स्लो हो गए, अभी तो पंद्रह दिन है, अभी तो बीस दिन है, अभी तो पच्चीस दिन है, अभी कर लेंगे, अभी हमारा टारगेट तो एक महीने का है। Don't do this. First of all make time table और make your targets, make small targets, छोटे टारगेट्स बनाओ, रोज के टारगेट बनाओ कि अगर मैं पॉलिटी मुझे पढ़ना है तो आज मुझे आर्टिकल 19 से लेके लेट्स से 23 तक पढ़ना है, बस जो भी आपका टारगेट है। आज क्या करना है, आज का जब आप टारगेट पूरा कर लो आज का, और जब तक आज का टारगेट पूरा नहीं होगा हम अपनी जगह से नहीं हिलेंगे। ये सेल्फ डिसिप्लिन बहुत जरूरी है। सिर्फ टारगेट बना लेने से काम नहीं होगा, उसको एग्जीक्यूट भी करना पड़ेगा। आप आए, आपने पढ़ाई शुरू की, उसके बाद आप घूमने निकल गए, आप पढ़ाई के बीच में जो है रील्स पे हाथ घुमा रहे हो, और फिर आप चार घंटे बाद यार बैठे बैठे थक गए आओ। नहीं, जब एक बार सोच लिया जो चीज करनी है वो करनी है। और अगर सेल्फ डिसिप्लिन फॉलो नहीं होगा then give punishment to yourself. Teacher नहीं आएगा इस बार पनिशमेंट देने, इस बार पनिशमेंट खुद को देना। पनिशमेंट क्या? जो भी फेवरेट काम है नहीं करेंगे। अगर आज का टारगेट पूरा नहीं होगा तो अगले दो दिन तक I will not use my mobile phone for entertaining purposes. सजा दो खुद को अगर ये नहीं कर पा रहे हो और ये कर लेते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने आज जो टारगेट बनाया था वो 12 मिडनाइट तक पूरा हो जाता है, वेरी गुड। और जब आप आज का काम खत्म कर रहे हो तो कल का टारगेट बना के उठो।
डेली टारगेट्स हो गए, डेली टारगेट्स हो गए, आज का टारगेट हो गया, अब आप आज का पूरा हो गया, सिर्फ कल का बनाना है, परसों का नहीं बनाना है, परसों का हम कल बनाएंगे। एंड ग्रेजुअली एक ब्रॉडर टारगेट बना लिया ना कि ठीक है पॉलिटी है, ब्रॉडर टारगेट क्या है, पढ़ना तो रोज ही है, उसका तो कोई रिप्लेसमेंट नहीं, जब तक सिलेक्शन नहीं होगा तब तक तो रोज मेहनत करनी है। ग्रेजुअली बनाओ। फिर आप जब इसी, जब ये ईंट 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 लगाते जाओगे ना, एहसास भी नहीं होगा कब जो है मकान बन के खड़ा हो गया। ये ईंटें लगाना तो शुरू करो। आपको टारगेट मिला मकान बनाना है, बोला हाँ बना लेंगे, अभी ईंटें आई हैं, अभी तो बना लेंगे, अभी समय है। ये एटीट्यूड अगर होगा, this will be disastrous for you. ये attitude will be disastrous for you, because UPSC में सिर्फ एक ही चीज की कमी होती है, वो होती है समय की। क्योंकि इस समय में जब आप तैयारी कर रहे हो ना, तो आप पे दूसरी नजरें भी हैं। बताओ UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कब से कर रहे हैं। वो जो कहता है ना कि तुम्हारा प्यार नहीं हुआ, UPSC का एग्जाम हो गया, तो वो उस, उस कथन को अपने ऊपर सार्थक नहीं होने देना है। वो कैसे होगा? जब आपका टाइम मैनेजमेंट प्रॉपर होगा। बदलते हैं इस कथन को, विल चेंज दिस डायलॉग कि तुम्हारा प्यार वो है जो UPSC का एग्जाम है, मेहनत और शिद्दत से मिल ही जाएगा। ऑफ कोर्स मेहनत और शिद्दत with right timing, proper timing है, timing is very important. So go for time management. Overall preparation में आपको एक लार्जर टाइमलाइन अपनी बनानी पड़ेगी, आपको एक, एक, एक सेट ऑफ टारगेट देना पड़ेगा अपने आप को कि भैया यहां तक है मेरे पास समय, पंचवर्षीय योजना लेके नहीं आना है, फाइव ईयर प्लान लेके आए हैं कि एक साल प्रीलिम्स पढ़ेंगे, एक साल जीएस पढ़ेंगे, फिर समझेंगे, फिर ऑफ। नहीं सर, एक ही बार में करना है। गिव योरसेल्फ कि हमारे पास प्रिपरेशन के लिए इतना ही समय है, हम इसके आगे नहीं जाएंगे। हम इसके आगे इसलिए नहीं जाएंगे क्योंकि हम इसी टाइम फ्रेम में सिलेक्ट होकर दिखाएंगे। We will do that. So improper time management off. फिर सब कुछ सही चल रहा होता है और फिर एक चीज आ जाती है। इस चीज को तो कहीं लिख लो, मतलब आप जहां जहां पढ़ रहे हो ना, जहां पढ़ रहे हो स्टडी टेबल पे, जहां पे आपका वो सारी चीजें होंगी, वहां पर इस चीज को बकायदा लिख लो।
मैं सबको लिखवाता हूं, जिन जिन को पढ़ाता हूं सबसे कहता हूं ये काम करो। Revision is the key to success, simple. इस एग्जाम में सफलता का सिर्फ एक ही मंत्र है, वो है रिवीजन। उसकी वजह है सिलेबस इतना ज्यादा है कि जब आप एक आपने हिस्ट्री पढ़ी, उसके बाद आपने पॉलिटी पढ़ी, लेकिन अगर इस दौरान आपने समय निकाल के हिस्ट्री को रिवाइज नहीं किया ना, तो वो पीछे का क्लियर होना शुरू हो जाएगा। वो जैसे आ, मेरे घर में सीसीटीवी कैमरा है, तो वो बोल के क्या बोले, सर इसकी हार्ड डिस्क जो है ना ये ऑटो डिलीट है। मैंने भैया इसका क्या मतलब होता है? बोले सर एक महीने के जैसी इसकी मेमोरी फिल होगी तो ये स्टॉप नहीं होगा, ये रिप्लेस होता जाएगा। मैंने बोला वाह, और वो डिलीट हो जाएगा, फिर वो नहीं मिलेगा आपको। तो यही चीज़ यहां पर भी एप्लीकेबल है। गलती क्या होती है, रिवीजन नहीं करते, लगता है हिस्ट्री एक बार पढ़ ली। और यहां एक चीज याद रखिए, हमें यहां जरूरत है मल्टीपल रिवीजन की। मल्टीपल रिवीजन, एक बार रिवीजन करने से काम नहीं चलेगा। तो आपने क्या किया, आपने पहले के तीन महीने तैयारी करी, अब वो टाइम मैनेजमेंट। आप कितना पढ़ रहे हो, आप एट आवर्स पढ़ रहे हो, ठीक है, आप एट आवर्स पढ़ रहे हो। अब आप so let's say this is your first month, आप जब सेकेंड मंथ में आ जाओ या सेकेंड मंथ आपका खत्म हो जाए, at least from second mid of the second month you start adding one और two hours for what, for revising जो आपने यहां पढ़ा था। टाइम मैनेजमेंट भी है, सिलेबस को भी कवर करना है। और अगर इतना बड़ा सिलेबस आप, अगर इतना बड़ा सिलेबस आप रिवाइज नहीं करोगे, सब वाइप आउट हो जाएगा। प्रॉब्लम क्या है कि रिवीजन नहीं कर रहे हैं। कितना समझा लो सर कर लेंगे, तो करते नहीं है। तो proper revision and multiple revision, consistent revision. डेढ़ दो महीने के बाद, पहले आप ऑब्वियसली पहले जो डेढ़ दो चालीस पैंतालीस पचास दिन है प्रिपरेशन के, उनको पूरा फोकस लगाइए अपना बेसिक बिल्डअप करने के लिए। फिर आपका एक फ्लो बन जाएगा। फिर जब आपका फ्लो बन जाएगा तब आप एक डेढ़ घंटा और अपने शेड्यूल में ऐड करिए कि यार मुझे रिवाइज करना है जो मैंने डे वन में पढ़ा था, फिर उसको रिवाइज करते रहिए। सो ये आपका बैलेंस बना रहेगा। जब आपका रिवीजन, मान लो आप रिवाइज करते करते कहाँ आ गए सर, मैं अब तो वापस आ गए जहां पे हमने शुरू किया, मतलब जो अभी हम चल रहे हैं वहां तक आ गए, गो बैक।
गो बैक, फिर से रिवाइज करो, फिर आपका फ्लो बना रहेगा। So this is how you have to do. Revision नहीं करोगे सब जो है ना खिचड़ी बन जाएगी और कुछ भी समझ में नहीं आएगा। At the end of the day लगेगा इतना पढ़ा और हमें मतलब वी आर लॉस्ट। इतनी मेहनत करने के बाद if you don't want to get lost, please revise properly. आप, हम यहाँ इतनी मेहनत करके पढ़ा रहे हैं, आप उससे ज्यादा मेहनत करके पढ़ रहे हो। ये सारी चीजें, इसका जो, इसका जो परिणाम है, इसका जो रिजल्ट है, वो किस पे डिपेंडेंट है कि आप कितना अच्छा रिवाइज करोगे। आपने रिवीजन कर लिया, बढ़िया, लेकिन आपने जो है टेस्ट भी तो करना पड़ेगा ना, टेस्ट ड्राइव भी तो लेनी पड़ेगी गाड़ी की। इंजन बना रहे हो, तेज चलने वाला इंजन बना रहे हो, बस बनाए जा रहे हो, इंजन की टेस्टिंग भी तो करोगे ना कि सही से चल रहा है नहीं चल रहा है। तो सर टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें। सबसे अच्छी टेस्ट सीरीज होती है ये, इससे अच्छा कुछ नहीं। क्या करना है सर? देखो डिसिप्लिन तो आना पड़ेगा, सबसे पहली चीज जो है डिसिप्लिन तो लाना पड़ेगा, और सेल्फ इवैल्यूएशन करो ना। आपको अपने नॉलेज को टेस्ट करने के लिए किसी और के रिकॉग्निशन की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। आप देखना चाह रहे हो, बिल्कुल देखो, आप टेस्ट करो, आप हमसे पूछो कि सर मैंने ये क्वेश्चंस लगाए थे इस साल के, मुझे ये ये प्रॉब्लम आ रही है, उस पर काम करेंगे। जब तक आप खुद को टेस्टिंग पे नहीं डालोगे ना, पता नहीं चलेगा कि ये रिवीजन, ये जो मेहनत कर रहे हो। सर मैं दिन के चार घंटे मेहनत करता हूं, क्या टू प्लस टू फाइव? आप मेहनत कर रहे हो, आपके लेबर पे कोई शक नहीं है, लेकिन आप गलत डायरेक्शन में भी तो कर रहे हो। यहां पे आपको ये भी तो पता होना चाहिए ना कि ये टेस्ट क्यों कर रहे हैं। अब आप जब तक उसको टेस्टिंग पे नहीं डालोगे, जो आपने इतना पढ़ा है, जो आपने इतना नॉलेज लिया है, आप उसको, आपको उसको टेस्ट भी तो करना पड़ेगा कि ये जो मैं नॉलेज और इसकी बात कर रहा हूं, ये in accordance with the flow of exam, ये in accordance with the demand of the exam है भी कि नहीं, कि बस पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, रिवाइज करे जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, रिवाइज करे जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं। सर टेस्ट करो। वर्ल्ड कप से पहले प्रैक्टिस मैच होता है ना, इसीलिए होता है। वर्ल्ड कप से पहले क्या हो जाता है, हर टीम बहुत सारी सीरीज खेलती है, वो अपने अपने अलग अलग प्लेयर के कॉम्बिनेशन को चेक करती है। हाँ बोले फाइनल अल्टीमेट वर्ल्ड कप जीतना, ये कॉम्बिनेशन अच्छा है, इसको डालेंगे। जो अच्छे प्लेयर्स होते हैं उनकी मिस्टेक्स निकल के आती हैं कि भैया ऐसे नहीं ऐसे करना है। हैपनिंग सेम थिंग हियर।
Before ultimate test, test yourself so much times वो टेस्ट का डर ही खत्म हो जाए। जो आपका फाइनल टेस्ट है, जो आपका प्रिलिमिनरी एग्जाम है, मेंस एग्जाम है, इंटरव्यू, उससे पहले खुद को इतनी बार टेस्ट करना है कि उस टेस्ट का डर खत्म हो जाए। So we will test ourself. Best तरीका यह है, और इसमें ईमानदारी दिखा देना। आपने पीवाईक्यू लगाया, चार ऑप्शन में से आपने एक ऑप्शन सिलेक्ट किया, आपको लगा आप, और वो सही है, आपका आंसर सही है, वेरी गुड। लेकिन ये जरूर समझना कि वो सही क्यों है। वो सही इसलिए है कि आपको आंसर पता था, कि वो सही इसलिए कि वो ऑप्शन वहां पे था इसलिए आपने उस पर मार्क किया। दोनों चीजों में फर्क है। Will make detail videos about how to you know logically and scientifically solve prelims questions, not कि ये वाला कर देंगे, इधर वाला ऑप्शन मार्क करना, नहीं। सही तरीका और कॉन्क्रीट प्रिपरेशन हो तो आपको किसी तरीका, प्रिपरेशन कॉन्क्रीट है तो कोई तरीका है ही नहीं। सबसे अच्छा तरीका तो यही है कि जवाब, फॉर एग्जाम्पल व्हेन, uh, बचपन से, मतलब केबीसी तो जमानों से आ रहा है, तो एक खुद से कंपटीशन बचपन में लगाया करता था कि भैया ये ऑप्शन देने से पहले जवाब आना चाहिए। कभी आता था कभी नहीं आता था, लेकिन उसने आर्टिकुलेशन और एनालिसिस स्पीड को इतना फास्ट कर दिया that you can reach it there soon. और फिर आपके जहन में एक ऑप्शन आ गया, आपने बगैर ऑप्शन के एक आंसर पता, पता है आपको, और जब जो आपको पता है वो ऑप्शन वहां पर लिखा हुआ है, वो उसको वेरीफाई कर देगा कि जो आपके, आपने जो आंसर लिखा है, जो आपका आंसर आपको पता है वो सही है। So we have to prepare, और वो कॉन्क्रीट पार्ट आएगा यहां से जब आप proper revision, lack of revision नहीं, प्रॉपर रिवीजन करोगे, मल्टीपल रिवीजन करोगे, इतना कॉन्क्रीट कर लो अपने कंटेंट को कि ऑप्शन नहीं भी होगा तो भी सॉल्व कर लेंगे सर। और याद रखिएगा, जो UPSC का ट्रेंड बदल रहा है सवाल पूछने का, उसमें सफल वही होगा आने वाले समय में जो इस चीज को कर पाएगा कि मुझे बगैर ऑप्शन के जवाब आता है। जो स्टेटमेंट्स को जो है ना कॉम्बिनेशन में नहीं करेगा, जो स्टेटमेंट को ट्रू एंड फॉल्स में सॉल्व करना जानेगा वही सफल होगा। नीचे ऑप्शन आप खुद देखिए, 2022 के पेपर में जो मैच के क्वेश्चंस थे, UPSC ने उनको पूछने का तरीका बदला। पहले होता था कॉम्बिनेशन बना लेना नीचे बैठ के, उन्होंने पूछा कौन सा combination, only one pair is correctly matched, two, two are correctly matched, three are correctly matched, four are correctly matched. अब बताइए आपको कॉम्बिनेशन कहां गया? अब बताइए जो आपने ऑप्शन में एलिमिनेशन सिखाया था वो कहां गया? आपको ये लग रहा है UPSC नहीं जान, आप एक चीज बताइए, एक पैटर्न है वो आपका फेमस हो गया तो UPSC को भी आपको दिख रहा है, UPSC को नहीं दिख रहा है।
कि they are trying to break our you know monopoly. कि क्वेश्चन पूछने का तरीका और सॉल्व करने का तरीका तो UPSC को ही पता है, और उसका एक ही कुछ भी आ जाए। अब हो गया ना इस बार जिन्होंने वो कॉम्बिनेशन में ऐसा मैच कर लेंगे, ऐसा मैच कर लेंगे, इस मैच को इससे देख लेंगे, गॉन। अगले साल ये आ गया चार स्टेटमेंट दे दिए, statement 1, statement 2, statement 3, statement 4। Out of this only one statement, not statement number 1 is correct, only one statement is correct, 2 out of 4 statements are correct, 3 out of 4 statements are correct, 4 out of 4 statements are correct. What will you do? तो ऑप्शंस पे डिपेंडेंसी बंद करने के लिए आपको यहां पर खुद को टेस्ट करना पड़ेगा मल्टीपल टाइम्स, खुद को मल्टीपल टाइम्स टेस्ट करना पड़ेगा, उसका कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। The more you sweat in peace, the less you will bleed in war. जितनी, जितना नुकसान यहां होना होने दो, गलती हो रही है होने दो। आप इन मॉक टेस्ट में, आप पीवाईक्यूज में, आप क्लासरूम में जितनी गलती करोगे, we are there to solve you. लेकिन याद रखिएगा, अगर आपसे एग्जाम में गलती होगी तो वहां आपको गलत को गलत बताने वाला कोई नहीं होगा। यहां पर हम हैं जो बताएगा कि भैया देखो सीधे सीधे रास्ते पे आओ, गलत कर रहे हो, अप्रोच चेंज करो, रिवीजन का तरीका बदलो, पढ़ने का तरीका बदलो, कुछ भी बताएंगे, जैसी प्रॉब्लम होगी वैसा सोल्यूशन देंगे। लेकिन यहां कर पाएंगे हम, एग्जामिनेशन हॉल में कुछ नहीं कर पाएंगे, वहां हम नहीं होंगे। तो वहां जब सिर्फ आपको होना है तो आपको इतना मजबूत बनना पड़ेगा। कैसे मजबूत बनेंगे? ये जो इनसफिशिएंट है ना, इसको काटेंगे and will go for sufficient और ample number of mock test. हम जितना ज्यादा खुद को टेस्टिंग पे डालेंगे उतना हम रिफाइन होंगे। अब not having a mentor, mentor का मतलब सिर्फ शिक्षक नहीं होता। और याद रखिएगा, इसलिए नहीं कि मैं खुद एक शिक्षक हूं, इसलिए कि मैं आज जो हूं अपने शिक्षकों की वजह से हूं। If I am standing here and telling you something, KG से लेके पीजी तक ना, बहुत से टीचर्स का कंट्रीब्यूशन है इसमें, इसीलिए टीचर कभी साधारण नहीं होता, याद रखिएगा। और उस अध-, असाधारण व्यक्ति को ना आप, आपको बहुत जरूरत है उसकी, हर किसी को है, मुझे भी है, और कोई भी आपका शिक्षक बन सकता है जिसकी बात आपको समझ में आ रही है, जिसके साथ आप कनेक्ट कर रहे हो, सर मैम, कोई भी।
क्योंकि ये आपको डेविएट होने से बचाता है, ये आपको डेविएट होने से बचाता है, ये आपको बताता है कि देखो तुम गलत रास्ते पे जा रहे हो, ये आपके मार्ग से भटकने से बचाता है। ये आपका आईना, मेंटर वो नहीं होना चाहिए जो आपको हर वक्त सही चीज बताए, मतलब आपको अच्छी चीज बताए, एज इन हाँ यार तुम बढ़िया कर रहे हो, तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा। शिक्षक मेंटर आईने की तरह होगा आपका, जो बता, जो ये बताए ना कि यार तुम ये गलत कर रहे हो, सही कर रहे हो वरना गलत सिलेक्शन नहीं होगा। उस फैसिनेशन में मत जाओ जो ये कहता है कि भैया ias बनने के बाद क्या होगा। सर पहले बन जाएं, पहले ये रास्ता देख लें कि यहां से लेके प्रीलिम्स से, मेंस से, इंटरव्यू से कैसे निकलना है, वो बन के क्या करना होगा तो, तो तुम्हें देखना है, हमें थोड़ी देखना है। ias बनने के बाद का जीवन जीना, उसको सुन के फैसिनेट मत हो। मोटिवेशन अच्छी चीज है, उसको देख के आप मोटिवेट हो, लेकिन आपके मेंटर से बोलो, बोले sir you are here to, to point my mistake, आप मेरी गलती बताओ। तो if you are not having this, if you are not having a mentor, जो आपको, ये आपके सीनियर हो सकते हैं, या आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, या आपके साथ वाले हो सकते हैं, या आपके टीचर्स, फैकल्टी, कोई भी हो सकता है, जो आपको आपकी गलतियां दिखाए, जो आपको आईने की तरह बताए कि भैया देखो यही है तुम्हारी असलियत, जो आपको यह बताए कि देखो अब भी तुम्हें थोड़ा सा इंप्रूवमेंट की जरूरत है। दंगल मूवी में दो तरीके के कोच दिखाए ना, दो तरीके के मेंटर दिखाए। एक वो जो देसी अंदाज पे लगा रहा है कि कैसे नहीं होगा सिलेक्शन, कैसे नहीं मिलेगा मेडल, अपनी टेक्निक पे अड़ा रहा है। एक बोलेगा नहीं टेक्निक चेंज करो, वर्ल्ड कप जीतना है नहीं जीतना है, मेडल लाना है नहीं लाना है। फिर दो साल तीन साल बाद गलत टेक्निक पे चलते रहोगे, फिर बोलेगा अच्छा आईपीएस नहीं तो नीचे की रैंक ले आओ, ग्रुप ए में आ जाओ। वो छोटा नहीं है, लेकिन वो, वो ख्वाब नहीं है जिसके लिए आपने शुरुआत की थी। ग्रुप ए की services are good, group B की सर्विसेज आर गुड, उसमें कोई छोटा बड़ा नहीं है, लेकिन ये वो ख्वाब नहीं था जो आपने शुरुआत में देखा था। अब बोलोगे सर नया कोच है, नई टेक्निक से सिखा रहा है। कहती है ना अपने फादर को फोन करके कि पापा आपकी टेक्निक जो है पुरानी हो गई, वो भूल गई कि बनी वहीं से थी। So this is the difference between a mentor that you have to opt. वो आईना दिखाएगा, कहता नहीं है एक जगह मूवी में कि लड़ रही है कि उसको पॉइंट देना, देने के लिए बैठी हुई है। आईना दिखाया ना कि तू भले ही उसकी बेटी थी, लेकिन आईना दिखाया, डाटा, वही सही मेंटर है।
वो मेंटर नहीं है कि एक गोल्ड, गोल्ड नहीं तो ब्रॉन्ज में तो काम चला ही लेना, नहीं चलाना है सर, गोल्ड ही लेके आएंगे। ias का सपना देखा है तो ias बनेंगे, आईपीएस का सपना देखा आईपीएस बनेंगे। So having a good mentor ढूंढो, मिलेगा। कोई भी हो सकता है, मैंने क्या कहा, वो कोई भी हो सकता है जो सिर्फ आपको हर वक्त आईना दिखाता रहे कि भैया ये जो तुम कर रहे हो ये सही है, ये गलत है। Everything is in black and white, simple. फिर मूवी का एग्जाम्पल दूंगा, तो मुझे मूवीज बड़ी पसंद है, I like to watch. Covid के बाद से देखने नहीं गए, अलग बात है, <laughs> बट यस, क्योंकि movies are the reflection from of our society, movies are the reflection of our society. आप क्या करते हो, <clears throat> छुप छुप के तैयारी कर रहे हो, बता नहीं रहे हो, अपने साथ अपने रूममेट को नहीं बता रहे हो कि जो है क्या कर रहे हो, अपने क्लासमेट से जो है कटे कटे घूम रहे हो। अरे मत करो यार। ये सुपर थर्टी मूवी देखी है? देखी होगी ऑफ कोर्स। उस मूवी में जो सीखने वाली चीज थी वो ये थी कि वो बच्चे जो गरीब थे, वो बच्चे जो आम हिंदुस्तान के थे, जिनके आंखों में ख्वाब था कुछ बनने का, जब वो एक साथ आए तो उन्होंने देखा यार कुछ मेरी स्ट्रेंथ है। उन्होंने क्या देखा, हमारे रिसोर्सेज लिमिटेड है, तो उन्होंने सोल्यूशन निकाला साथ में पढ़ने का। और शायद यही वजह रही कि वो सिलेक्ट हो गए, क्योंकि वो कंपटीशन आपस में नहीं कर रहे थे। आपका कंपटीशन आपके घर के पास नहीं है, आपका कंपटीशन आपके मोहल्ले में नहीं है। आप दिल्ली में बैठे हो, आप हैदराबाद में बैठे हो, you are in, in, in Gujarat, आप कहीं बैठे हो, आपका कंपटीशन देश के किसी दूसरे कोने में तैयारी कर रहा है जिस, जिसको आप जानते भी नहीं हो। So if you have a good, you know, circle, start working as a team. Those who are in classrooms, you start working as a team. We will work as a team at pw. Have a good, have a constructive, no. क्योंकि यहां पर एग्जाम नहीं है ना कि सिर्फ एक prelims का एग्जाम निकाल के ias नहीं बन रहे ना। prelims का एग्जाम निकाल लोगे तो क्या लगा लगा के चलो मान लेता हूं, फिर मेंस कैसे लिखोगे? एवरी ईयर दो तीन ऐसे, ऐसे लोगों का फोन आ जाता है विच आर वो prelims crack कर लेते हैं। कुछ भी हो सकता है, वो कई बार उनके जो है तुक्के बैठ जाते हैं सही। कोई किसी की स्कूलिंग बहुत अच्छी होती है, अ, तो वो स्कूल से अच्छा है, अ, उसकी स्कूलिंग अच्छी हुई है, कॉलेज अच्छा है, तो वो prelims तो क्रैक कर लेता है। सर अब मेंस में क्या करें? सर मेंस में तो एक ही चीज़ यू नो आती है, एंड that is जितना आप डिस्कशन करोगे इश्यूज के ऊपर। आपने एडिटोरियल पढ़ा, आप, आपका एक फ्रेंड, आपका एक ग्रुप है, आपने एडिटोरियल पढ़ा, आपको ग्रुप नहीं मिल रहा ना, अपने बड़े भाई, आप घर पे बैठ के पढ़ रहे हो, आप अपने भाई बहन, माता पिता किसी को पकड़ लो, बोला देखो यार दो घंटे ना मैं आपसे बात करूंगा जो मैंने पढ़ा है, सुनो। बचपन में पढ़ाया था ना, जिनके पास दोस्त नहीं है, जिनके पास ऐसा स्टडी सर्कल नहीं है, जिनके पास ऐसे रिसोर्सेज नहीं है, अरे छोटे को बैठा लेना कि भैया सुन, मैंने आज ये पढ़ा, इंडिया चाइना का ये चल रहा है, यूएस में कुछ हो रहा है तो उसका इंडिया पे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, गवर्नमेंट की ये पॉलिसी जो है कितने गरीबों को सहायता, बात करो। यहां ग्रुप स्टडी का मतलब ये नहीं है कि साथ में बैठ के पढ़ना है। यहां ग्रुप कंस्ट्रक्टिव ग्रुप स्टडी का मतलब है अगर आपके पास ऐसे रिसोर्सेज हैं, ऐसे दोस्त हैं, ऐसे क्लासमेट्स हैं, ऐसे बैचमेट्स हैं जो आपके साथ बैठ के पढ़ सकते हैं, बिल्कुल उनके साथ बैठ के पढ़िए, डिस्कशन करिए, ताकि वो आपकी गलतियों को निकालें, आप उनकी गलतियों को निकालो। बिकॉज जब आपको अननोन, UPSC इज अननोन, मतलब यू डोंट नो ना, यूनिवर्सिटी नहीं है कि आज प्रोफेसर इस बार का पेपर जो है वो प्रोफेसर एक्स वाई जेड के पास गया तो क्वेश्चन ये आएगा, इस बार का पेपर जो है प्रोफेसर फला प्रोफेसर के पास गया तो इस बार ये क्वेश्चन आएंगे। यूनिवर्सिटी नहीं है, यहां तो पता ही नहीं पेपर कौन सेट करने वाला है, जानते भी नहीं हो, कभी जानोगे भी नहीं जिंदगी में कि वो एक्स वाई जेड इंडिविजुअल कौन था जिसने ये पेपर बनाया। तो when the enemy is unknown and then enemy, कौन सा एनिमी जो सिर्फ एक मकसद से पेपर बना रहा है कि तुम फेल हो जाओ, उसको सिलेक्शन करवाने के लिए पेपर बनाने के लिए नहीं कहा गया है। जितना टफ पेपर होगा, जितना ट्विस्टेड क्वेश्चंस होंगे, वो उसकी बैज ऑफ ऑनर है। Understand this. So when you are fighting the unknown, you need more strength, and that strength will come from a constructive group. सबके पास होता है एक अच्छा दोस्त, सबके पास होता है। आपका दोस्त UPSC की तैयारी नहीं कर रहा है, मान लो, बोला भैया आ जाओ, आधा घंटा बैठ लो मेरे साथ, मैं दिन भर जो करा सुनो उसको। तो you will have to do this because knowledge shared is knowledge squared. That's true. जितना आप शेयर करोगे, जितना आप डिस्कशंस डेलिब्रेशंस करोगे, जितनी आप चर्चा करोगे, जितनी आप डिबेट करोगे, उतना आपका दिमाग खुलेगा। This is an exam of open minds. This is an exam of great minds and it is not necessary, ये आवश्यक नहीं है कि जिसको मैं ग्रेट माइंड कह रहा हूं वो पढ़ने में टॉपर है, नहीं, जिसकी सोच बड़ी है।
जिसकी सोच बड़ी है वो महान है। क्योंकि अगर आप ये नहीं करोगे, आप कहां, आपने इनमें से कुछ भी नहीं किया, यू आर कमिटिंग मिस्टेक्स। कौन कौन सी सर? आपने ना तो सिलेबस को समझा, ना तो आपका टाइम मैनेजमेंट सही था, ना तो आप मल्टीपल, मतलब आप इनमें से किसी भी एक ट्रैप में फंस गए, किसी भी एक ट्रैप में फंस गए, क्या होगा? सबसे पहला problem, lack of content. Lack of content in the sense आपको पता ही नहीं होगा कि किस चीज का रिस्पॉन्स कैसे करना है। कंटेंट आ भी जाएगा तो आंसर का स्ट्रक्चर नहीं होगा, पर्सपेक्टिव नहीं जनरेट होगा, पर्सपेक्टिव नहीं जनरेट होगा तो इंट्रोस्पेक्शन नहीं है। और ये सारी चीजें कहां रिजल्ट करेगी? प्रीलिम्स में नहीं, मेंस में। बड़ा ही ना हल्का सा जवाब दिखेगा, हल्का सा जवाब दिखेगा। एग्जामिनर जो है, मान लो आपसे पहले एक बहुत अच्छा आंसर आ गया ना, तो आपका एवरेज आंसर नीचे से होता है, जहन में कंपैरिजन आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। So you have to understand कि अगर आप इन चीजों पे, अगर आप इन चीजों पे काम नहीं करोगे, आप you will end here, you will end here. So content important है, कंटेंट है, स्ट्रक्चर नहीं है, कोई फायदा नहीं है। स्ट्रक्चर है, पर्सपेक्टिव नहीं है, एनालिटिकल एस्पेक्ट नहीं है, आप उस चीज का जो है विश्लेषण नहीं कर पा रहे हो, आप उस चीज का जो है आपके पास कंटेंट विश्लेषण तो है, लेकिन आप उसके बारे में जो है समझोगे नहीं तो विश्लेषण क्या करोगे। Simple. So you have to be very much aware of these mistakes. These are the you know consequences, these are the consequences. नहीं फॉलो करोगे उन चीजों को, you will end up here. And अगर आप कितनी मेहनत कर रहे हो, आप मेहनत करे जा रहे हो ना, लेकिन if you will end up here that all will go in vain, सब बर्बाद हो जाएगा जो मेहनत करी है। UPSC में इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि क्या पढ़ना है, फिर कह रहा हूं इंपॉर्टेंट ये है कि कैसे पढ़ना है। वही 1857 का रिवोल्ट है, वो 1857 का रिवोल्ट कहीं दुनिया की हर किताब में वही कहानी लिखी हुई है, लेकिन UPSC के पर्सपेक्टिव से उसको किस एंगल से देखना है ये इंपॉर्टेंट है। क्या-क्या डिफरेंट व्यूज थे उसको समझना इंपॉर्टेंट है। You are getting my point?
सो आई होप कि जब हम कोर्स और बैचेस स्टार्ट करेंगे, the details of the batches are in the description link, आप नीचे देख सकते हैं। और उससे पहले आप अपने आप को मेंटली, मानसिक तौर पे इस चीज के लिए तैयार करेंगे कि सर हम यहां तो एंड नहीं होने वाले। और रिमेंबर वन थिंग, ये मिस्टेक्स नहीं करोगे तो सिलेक्ट होगे, और अगर सिलेक्ट नहीं हुए तो बड़ा सवाल है। तो remember one thing, if you are preparing with a no dedicated approach, either you will learn or you will, you know, either you will, if you are doing it with the correct approach, if you are doing it with the correct approach, ये याद रखिएगा, सही तरीके से की हुई तैयारी से either you will win or you will learn, you never lose. या तो आप जीतोगे या तो आप सीखोगे, आप हारोगे नहीं, इसकी गारंटी है जीवन में। तो with this I end this session. I hope you have liked it. आपको एक जो स्ट्रक्चर हम बताना चाह रहे हैं कि तैयारी करने से पहले अपने अंदर किन-किन चीज़ों का ध्यान रखें, आप वो डेवलप कर रहे होंगे। Soon we will come up with the batches और हम लाइव इंटरेक्शन पे भी आएंगे, वहाँ हम और ज़्यादा इन डिटेल चीज़ों को देखेंगे और समझेंगे, हम पढ़ेंगे भी और सही तरीके से भी पढ़ेंगे। तो that is it from my end. Have a great time. जय हिंद।